So hey buddies and welcome back to the channel Inspire Sauryug and आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं काफ़ी एक खतरनाक मूवी के बारे में, Salò के बारे में। मूवी की स्टार्टिंग में 1994 World War II के बाद इटली का शहर Salò दिखाया गया है, जहां चार अमीर लोग बैठकर मीटिंग कर रहे होते हैं। यह चार लोग होते हैं प्रेसिडेंट, बिशप, मजिस्ट्रेट और ड्यूक, यानी ये सब ऊंची पोस्ट के लोग होते हैं। यह चारों एक दूसरे की बेटियों से शादी करने का डिसाइड करते हैं। उनके लिए ये लोग एक रूल बनाते हैं कि उन्हें जब मेंशन में ले जाया जाएगा तो उन्हें हर वक्त न्यूड रहना पड़ेगा। और फिर ये चारों टीनेजर्स लड़कों को गार्ड की नौकरी पर रखते हैं और चार जवान स्टड उनके प्लेजर देने के लिए। और उसके बाद बहुत सारे जवान लड़के और लड़कियां चुनते हैं मेंशन में ले जाने के लिए और इन सबको उन्होंने केवल फिजिकल फीचर से चुना होता है। ये लोग सबको मेंशन ले जा रहे होते हैं, तभी एक लड़का ट्रक से कूदकर भागने की कोशिश करता है, लेकिन गार्ड उसे शूट करके मार डालते हैं। अब डिवाइन कॉमेडी का सेकंड स्टेप यानी कि सर्कल ऑफ मेनिया स्टार्ट होता है। इन चारों अमीर लोगों ने चार प्रोस्टिट्यूट्स को रखा होता है जिनका काम होता है अपने सेक्सुअल एक्सपीरियंस को इन बच्चों के साथ शेयर करना, ताकि ये लोग सही तरीका सीख सकें। और ये चारों किडनैप बच्चों पर काफ़ी जुल्म करते हैं। जब इनका मूड बनता है तो वो उन्हें अपने सुख के लिए ले जाते हैं, चाहे वो लड़का हो या लड़की, उनसे इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक दिन जब इनकी बेटियां इन्हें खाना सर्व कर रही होती हैं तो एक स्टड इनकी बेटी को नीचे गिरा देता है और उसके साथ ज़बरदस्ती करता है। यह देखकर प्रेसिडेंट अपना अंग प्रदर्शन करते हैं और स्टड के आगे जाके झुक जाते हैं, और जिससे वो स्टड फिर उसके साथ करता है और प्रेसिडेंट को काफ़ी मज़ा आता है तो वो गाना गाने लगता है। तभी एक प्रो प्लेयर एक मैनेजमेंट लेके आती है और उससे लड़कियों को कुछ सिखाती है। तभी एक लड़की वहाँ से भागने की कोशिश करती है, वो वो लोग उसका गला काट कर मार डालते हैं। और उसके बाद वो दोनों लड़के सरोज और रेनाता की शादी करवाते हैं और इस सेरेमनी में सब लोग मौजूद होते हैं। तभी ड्यूक सबके पास जाता है और उन्हें एक एक करके चूमता है और सेरेमनी ख़त्म होने के बाद वो सबको कमरे से बाहर निकाल देते हैं और सिर्फ उन दोनों सरोज और रेनाता को अपने सामने एंटीमेट होने के लिए कहते हैं। जब वो दोनों एंटीमेट होने वाले होते हैं तभी बिशप और प्रेसिडेंट उन्हें रोक लेते हैं और यह देखकर मजिस्ट्रेट वहां आता है और ड्यूक से अपनी प्यास बुझाता है। अगले दिन यह सभी को कुत्ते की तरह बिहेव करने के लिए कहते हैं, तो सभी विक्टिम्स कुत्ते पे गले के पत्ते बांधकर कुत्ते की तरह बिहेव करते हैं। यह चारों उन्हें खाना फेंक कर खिलाते हैं, जिससे इन्हें बहुत मज़ा आ रहा होता है। मजिस्ट्रेट जब एक विक्टिम को खाना फेंक कर खिलाता है तो वो उसे नहीं खाता और इससे मजिस्ट्रेट को काफ़ी गुस्सा आता है और तो वो उसे कोड़े मारता है और अधमरा कर देता है। और इसके बाद वो खाने में कील डालकर प्रेसिडेंट की बेटी को खिलाते हैं और जिससे खाने से उसके मुंह से खून निकलने लगता है, पर उसे ऑर्डर फिनिश करना था तो वो खाना पूरा निकल जाती है। और अब शुरू होता है इस रिचुअल का तीसरा पार्ट जो कि सर्कल ऑफ शिट, जिसमें एक कहानी सुना रही होती है प्रो प्लेयर अपनी। तभी प्रेसिडेंट देखता है कि एक स्टड रेडी बैठा है और दूसरा स्टड अपने विक्टिम से प्यास बुझा रहा है। कहानी में वो प्रो प्लेयर बताती है कि उसने अपनी माँ को मार डाला था क्योंकि उसकी माँ उसे प्रोस्टिट्यूट नहीं बनने दे रही थी, और इतना सुनकर रेनाता की अपनी माँ की याद आ जाती है और वो रोने लगती है। उसे रोता देखकर ड्यूक को काफ़ी अच्छा लगता है और वो रेनाता के पास जाता है और वो उसे जाकर अब्यूज़ करता है और फिर वो गार्ड को स्टड को कहता है कि उसके कपड़े उतारे और ऑर्डर मिलने पर वो ज़बरदस्ती उसके कपड़े उतारने लगते हैं। तभी ये टॉर्चर देखकर वो भगवान से प्रे करती है कि वो उसे उठा लें और भगवान का नाम सुनकर ड्यूक को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो वहीं पर हग देता है। और उसके बाद वो रेनाता रेनाता को उसकी वेस्ट खाने के लिए कहता है। रेनाता वो नहीं खाती तो वो उसे ज़बरदस्ती खिलाते हैं और प्रेसिडेंट फिर रूल बना देता है कि अपना अपना वेस्ट खाना होगा। और वो सुबह सबसे पहले लड़कियों के रूम में जाके चेक करता है कि उसमें से किसी ने की है, तो वहाँ पर एक लड़की ने की होती है तो वो उसे ज़बरदस्ती वो खिलाता है। और फिर वो लड़के कमरे में जाता है जहाँ पर एक लड़के ने की होती है तो वो उसे ज़बरदस्ती खिलाता है। और उसके बाद वो सब डाइनिंग टेबल में बैठ जाते हैं जहाँ पर उन्हें वेस्ट मटेरियल उन्हीं का सर्व किया जाता है जिसे वो बहुत चाव से सारे खाते हैं। और फिर वो सब मिलकर डिसाइड करते हैं कि जिस विक्टिम के सबसे बढ़िया चूतड़ होंगे वो उसे मार डालेंगे। और फिर वो रात में ही सबको लाइन से लिटा देते हैं और फिर चेक करते हैं। एक लड़का होता है फ्रैंको जिसके सबसे बढ़िया चूतड़ होते हैं, तो वो उसे धमकी देते हैं और वो कैसे कहते हैं कि वो उसे अभी नहीं मारेंगे, उसको मारने का टाइम अभी नहीं आया है। और इसके बाद शुरू होता है चौथा स्टेप यानी सर्कल ऑफ ब्लड। ये चारों अमीर लोग अब स्टड से शादी कर लेते हैं और सेरेमनी में ज़्यादा रौनक नहीं होती है तो ये सब लोगों को हंसने का आदेश देते हैं, पर कोई भी नहीं हंसता। और यह देखकर एक प्रो प्लेयर और उसकी पियानिस्ट एक मजाक करती हैं उन लोगों को हंसाने के लिए। इसी बीच शादी में अंगूठियां एक्सचेंज हो जाती हैं, शादी पूरी होती है और रात को बिशप और स्टड अपनी फर्स्ट नाइट मनाते हैं। बिशप रात में ही सबके रूम की तलाशी लेने चला जाता है और वो देखता है कि सब लोग उसे धोखा दे रहे होते हैं और एक दूसरे के साथ इन्वॉल्व होते हैं। एक लड़की के हाथ में उसे एक फ़ोटो मिलती है जो कि एक गार्ड की होती है। वो अपनी जान बचाने के लिए बताती है कि उनमें से दो लड़कियां एक दूसरे से प्यार करती हैं और फिर बिशप को लेके उसके पास जाती है जहां वो एक दूसरे से लगी होती हैं और बिशप को देख के वो लोग डर जाती हैं। तो उसे एक और सीक्रेट रिवील करती हैं कि एक गार्ड रोज चुपके से एक सर्वेंट के कमरे में जाता है। इतना सुन के भाई साहब सबको इकट्ठा करके उस सर्वेंट के कमरे में जाता है, जहां पर वो दोनों सर्वेंट और गार्ड लगे होते हैं और वो उन्हें देखकर रंगे हाथ पकड़ लेते हैं और उन्हें मार डालते हैं। उसके बाद वो विक्टिम लड़के को गार्ड की नौकरी पर रख लेते हैं और उसके बाद वो उन विक्टिम को ब्लू रिबन देते हैं जो कि सज़ा के पात्र होते हैं। वो विक्टिम्स को पॉट पे बिठा के रखते हैं और उन्हें मौत की सज़ा सुनाई जाती है और सब वहाँ पर रो रहे होते हैं और ईश्वर से प्रार्थना कर रहे होते हैं। तभी उन्हें बाहर ले जाया जाता है और फिर वो सब उन पर बहुत ज़्यादा अत्याचार करते हैं। एक की वो आंखें निकाल लेते हैं और दूसरे की वो जीभ काट देते हैं और किसी को फांसी में चढ़ा देते हैं तो किसी का प्राइवेट पार्ट जला देते हैं। और हर अमीर आदमी एक एक करके उन पर अत्याचार करता है और दूसरा आदमी उसे दूर से देखकर मज़े लेता है। स्टड्स भी उन पर खूब अत्याचार करते हैं और उस प्रोस्टिट्यूट की जो पियानिस्ट थी वो खिड़की के खड़े होकर सब देख रही होती है और जब उसे सही नहीं लगता, वो गलत लगता है, तो वो वहाँ से कूदकर जान दे देती है। और वो सब अत्याचार उन पर कर लेते हैं तो फिर वो डांस करते हैं साथ में, क्योंकि उनकी मौत से उनका रिचुअल पूरा होता है। और सबके मरने के बाद मेंशन में अपने अपने कमरे पर चले जाते हैं और मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो इतना ही था गाइस वीडियो के लिए। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस करके ऑल कर लेना एंड लाइक कर देना वीडियो को। सो चलिए बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।